Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग देखेंगे SONA BLW प्रिसीजन के बारे में। तो यहाँ पे हमारा जो आज मेन मोटिव रहेगा वो ये समझना रहेगा कि क्या कंपनी ऊपर जाएगी कि नहीं अल्टीमेटली, क्योंकि कंपनी के स्टॉक की पी देखो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अब उसका रीज़न क्या है वो सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में देखेंगे यहाँ पे। तो वीडियो के स्टार्टिंग से लेके एंड तक बने रहना, जल्दी से जल्दी एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे आप लोग को। तो यहाँ पे पहली चीज़ देखो, स्टॉक की पी 76 की है। यहाँ पे इसका ऐसा क्या हुआ कि कंपनी गिरने के बाद फिर से यहाँ पे कंपनी की जो पी थी वो बढ़ गई। तो सिंपल इसका आंसर ये है कि स्टॉक का जो पी का फॉर्मूला होता है वो होता है प्राइस डिवाइडेड बाय अर्निंग्स। तो यहाँ पे जब अर्निंग्स इसकी लगातार यहाँ पे छोटी होती जाएंगी, छोटी होने का मतलब कि कम होती जाएंगी, तो होगा क्या कि कंपनी की प्राइस उसी लेवल पे रहेगी, मान लो कि कांस्टेंट है, जैसे कि आज के समय पे 514 की है, अर्निंग्स मान लेते हैं कुछ भी 100 की अर्निंग्स मान लेते हैं, तो यहाँ पे 5 की पी आपकी निकल के आएगी। कल को मान लो कि यहाँ पे प्राइस आपकी 500 की ही रह जाती है और अर्निंग्स जो है कंपनी की गिर के वो 50 हो जाती है। तो प्राइस मूव नहीं की, लेकिन यहाँ पे आपका जो डिनोमिनेटर है वो कम हो गया और उसकी वजह से आपकी जो स्टॉक की पी है वो अपने आप बढ़ के 10 पे हो गई, मतलब डबल हो गई, क्योंकि अर्निंग्स यहाँ से हाफ हो गई। तो ये सेम रीज़न यहाँ पे चल रहा है कि स्टॉक की पी यहाँ पे बढ़ी हुई है। कंपनी बहुत ज़्यादा ऊपर मूव भी इसलिए नहीं कर पा रही क्योंकि कंपनी की अर्निंग्स जो है वो उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ी है यहाँ पे, जिस हिसाब से यहाँ पे कंपनी की प्राइस बढ़ी है। यहाँ पे नेट प्रॉफिट पे आओगे तो नेट प्रॉफिट पे देखोगे कि एक जो तेज़ी देखने के लिए मिल रही थी हम लोग को 2018, 19, 20 में, वो थोड़ा सा कह सकते हो कि एक पॉज में आ गई, फिलहाल बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ रही है। और यहाँ पे सेल्स जो थी वो भी थोड़ा सा कह सकते हो कि उतनी तेज़ी से पिक नहीं की है फिलहाल इस साल। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर देखा जाए तो चार्ट पे भी अगर आप आके देखोगे तो यहाँ पे भी अगर पी वाला अगर एक बारी इंडिकेटर लगा दो तो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि प्राइस जो है यहाँ पे थोड़ा सा तेज़ी से गिर रही है और यहाँ पे कंपनी की पी जो है वो इतनी तेज़ी से नहीं गिरी है। अब इसका भी रीज़न सेम है, यहाँ पे कंपनी की अर्निंग्स थोड़ी सी जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रही है। और फिलहाल प्रॉफिट ग्रोथ की कंपेयर किया जाए यहाँ पे तो कंपनी थोड़ी सी हाईली वैल्यूड है। तो यहाँ पे फिलहाल हम लोग को कंपनी के अंदर थोड़ी सी अर्निंग चाहिए होगी कि इस की कंपनी और आगे तेज़ी से बढ़ पाए। तो फिलहाल अभी के लिए मतलब एक समय पे हम लोगों ने बाय किया था, यहाँ पे बाइंग करने के बाद हमने बोला था यहाँ से रिजेक्शन ले रही है, अगर कंपनी इसके नीचे आती है तो फिलहाल स्क्वायर ऑफ करके आप लोग यहाँ से निकल सकते हो। अभी देखा जाए कंपनी की एफिशिएंसी वगैरह सारी अच्छी चीज़ें हैं, यहाँ पे सब चीज़ अच्छी है। अभी कंज्यूमर सेक्टर के अंदर थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन भी मेरी ये है कि थोड़ा सा बढ़ेगी, यहाँ पे गाड़ी वगैरह थोड़ा सा तेज़ी से बिकेंगी। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको मतलब पिछले वीडियो में भी जीएनए वाले में समझाया था, लेकिन फिर से एक बार समझा देते हैं कि फिलहाल अभी इंडिया की जीडीपी देखोगे तो वो यहाँ पे 6.5 से सेवन पॉइंट, सेवन पॉइंट समथिंग के बीच में है और उस हिसाब से यहाँ पे कंज्यूमर के जो एक डिमांड होती है वो नहीं आई है, 1% के आसपास है। तो या तो यहाँ पे जीडीपी गिरेगी इंडिया की, या तो यहाँ पे कंज्यूमर की डिमांड बढ़ेगी। अगर डिमांड बढ़ती है तो यहाँ पे ऐसी गाड़ी वगैरह की थोड़ी सी बिक्री बढ़ेगी और उसकी वजह से यहाँ पे जो ऑटो एंसिलरी कंपनीज है जैसे सोना BLW हो गया, वैसी कंपनीज यहाँ पे बढ़ने के चांसेस हमारे बढ़ जाती हैं। अब आ जाते हैं हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे आपको कम होते नजर आएगी काफ़ी तेज़ी से। कैपिटल रेज करने का भी इनका थोड़ा बहुत मोटिव था, लेकिन यहाँ पे एफ आई की होल्डिंग और डी आई की होल्डिंग दोनों ही बढ़ी है यहाँ पे साथ ही साथ, तो उसमें इतना टेंशन लेने वाली बात नहीं है। Although majority of the holding जो है वो गई है पब्लिक के पास, तो थोड़ा सा यहाँ पे ओके ओके है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं करेंगे। अब आ जाते हैं हम लोग चार्ट पे। चार्ट पे देखोगे तो यहाँ पे आप लोग को देखने के लिए मिलेगा कि फिलहाल अभी एक पैरेलल चैनल के अंदर कंपनी ट्रेड कर रही है, तो जब तक इसके अंदर है फिलहाल तब तक तो हम लोग यहाँ पे बाय नहीं कर सकते, क्योंकि इस हिसाब से कब तक चलेगी ये नहीं बताया जा सकता। लेकिन स्विंग ट्रेड के हिसाब से अगर आपको यहाँ पे बाइंग करनी है तो यहाँ पे इन वाले लेवल्स के ऊपर कर सकते हो। दो चीज़ आपको मेक श्योर करनी पड़ेगी कि ये पैरेलल चैनल ब्रेक कर जाए, साथ ही साथ एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस भी ब्रेक करे, उसके बाद आप लोग यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। पहला टारगेट आपका होगा 574 का, इससे आप पहला टारगेट मतलब इससे बड़ा नहीं ले सकते क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है हम लोग का। दूसरा टारगेट फिर आपको मिलेगा वो 606 का होगा। तो थोड़े बहुत रेजिस्टेंसेस यहाँ पे फेस करने के लिए मिलेंगे यहाँ पे। और हमसे पूछोगे तो पर्सनली हमने जो पोजीशन बनाई थी यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे, अभी फिलहाल के लिए वो एग्जिट कर दिया यहाँ पे। वॉल्यूम्स वगैरह थोड़ी सी ड्राई है, मतलब सेलिंग नहीं हो रही है, तो चांसेस हैं कि यहाँ पे मार्केट ऊपर जा सकती है और कोई उसमें दो राय नहीं है या दो शक नहीं है, तो दो शक नहीं होता, दो राय ही होता है। तो अभी फिलहाल अगर देखा जाए तो एक छोटा-छोटा तीन टारगेट्स आपको देखने पड़ेंगे, इसलिए यहाँ पे मेरा बाय करने का बहुत मूड नहीं बन रहा है, क्योंकि टारगेट अगर बड़ा होता, पहला टारगेट 20% के आसपास भी होता फिर भी कंसिडर कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे ये जो दो टारगेट्स है बहुत ही आसपास है, तो थोड़ा सा यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी बाइंग हो समय नहीं लगता कि यहाँ पे होगी। तो अभी के लिए फिलहाल इसको थोड़ा सा इग्नोर कर रहे हैं, देखते हैं अभी क्या होता है आगे। साइडवेज मार्केट में बहुत ज़्यादा डाउन साइड भी नहीं हो सकता है मिले यहाँ पे, लेकिन कंपनी ओवरऑल देखोगे तो अच्छी है। बस यहाँ पे थोड़ी सी कंपनी की अर्निंग्स दोबारा लाइन पे आ जाए, डिमांड्स वगैरह थोड़ा सा बढ़ जाए, उसके बाद यहाँ पे फिर से हम लोग कंसिडर कर सकते हैं बाइंग के। अभी फिलहाल चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.